हे दोस्तों, welcome to study IAS। और आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक नई स्पीसीज़ Cicada की। ये पाई गई है नागालैंड के अंदर। सब कुछ अपनी आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे कि आखिर ये Cicada स्पीसीज़ क्या है, ये एक तरीके का इंसेक्ट जो है इसके क्या आप कह सकते हैं सिग्निफिकेंस है, और हमारे यहाँ पे इन्वायरमेंट पे ये इंसेक्ट किस तरीके से असर डालता है, और क्या इस इन्वायरमेंट से कोई खतरा हमें है या फिर ह्यूमन बीइंग से इस Cicada स्पीसीज़ को कोई खतरा होने वाला है। तो अपनी आज की वीडियो में हम लोग ये सारी बातें इन डिटेल पढ़ेंगे और साथ ही साथ ये भी देखेंगे कि आखिर इंडिया की कौन सी ऐसी जगह है या फिर कौन सी ऐसी कंट्रीज़ हैं जहाँ पे Cicada स्पीसीज़ के काफ़ी सारे यहाँ पे जो आप कह सकते हैं जो ये इंसेक्ट हैं ये देखे जाते हैं। तो वीडियो को ध्यान से और आराम से पूरा ज़रूर देखिएगा, जिससे कि आपको एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। ओके, अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ, लेकिन उससे पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो कि आ रही है Unacademy की तरफ से। जागृति अवस्थी जी जो कि Unacademy से पढ़ा था उन्होंने और उनकी एयर टू आई है। ये काफ़ी अच्छी अचीवमेंट है। टॉप ट्वेंटी के अंदर सेवन रैंकर और टॉप फिफ्टी के अंदर फिफ्टीन एंड ओवरऑल यहाँ पे वन सेवेंटी से ज़्यादा बच्चों ने इस एग्ज़ाम को क्रैक करा है। तो दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं इस एग्ज़ाम को क्रैक करना तो यहाँ पे नए बैचेस स्टार्ट हो गए हैं थर्टीन ऑफ अक्टूबर से। आप जाके यहाँ पे एनरोल कर सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन को और बेहतर कर सकते हैं। हमारे जो Unacademy के टॉप एजुकेटर हैं इंडिया के, जो कि बहुत बेहतरीन है अपने सब्जेक्ट के अंदर, एक्सपर्ट बनाया माना जाता है उन्हें, वो आपको पढ़ाएंगे। साथ ही साथ अक्टूबर सेवनटीन से यहाँ पे आपके UPSC CSE Combat होने वाला है और ग्यारह बजे से ये होगा। स्कॉलरशिप पूल बताया जा रहा है चार करोड़ से ज़्यादा का। आप जाके यहाँ पे एनरोल कर सकते हैं और हमारा इनवाइट कोड study IAS भी यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों काफ़ी सारे फीचर्स हैं जो कि आपको Unacademy प्रोवाइड करवाता है और अगर आपको यहाँ पे एडिशनल टेन परसेंट का डिस्काउंट चाहिए तो आप हमारा जो कोड है उसे यूज़ कर सकते हैं जो कि study IAS है, और जिससे कि आपको यहाँ पे टेन परसेंट का डिस्काउंट भी मिलेगा। तो जाइए और सब्सक्राइब कीजिए जैसा कि आपको बढ़िया लगता है। अब बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ और देखते हैं इस नई Cicada स्पीसीज के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे बताया जा रहा है रिसेंटली जो Naga Hills हैं नागालैंड के, वहाँ पे पाया गया है एक नया Cicada स्पीसीज जिसका नाम बताया जा रहा है। पर उससे पहले एक डिस्क्लेमर आप सभी के लिए, हो सकता है मैं इसका प्रोनाउंसिएशन गलत बोल पाऊँ तो उसके लिए माफ़ कर दीजिएगा, लेकिन जो नाम मैं बोल पा रहा हूँ वो ये है कि Platyomia kohimaensis. ओके, एक बार चेक कर लीजिएगा क्या प्रोनाउंसिएशन है, पर जो भी है इसी तरीके से है। ओके, इसके साथ साथ यहाँ पे इससे पहले भी दो स्पीसीज Cicada की, जो कि आपकी है सवाजना मिराबिलिस और सल्वाजना इम्पेरिलिस, जो डिस्कवर करी गई थी मेघालय में। ओके, तो ये दोनों स्पीसीज जो हैं, एक तो मेघालय में और दूसरी जो Naga Hills है नागालैंड में, वहाँ पे आप कह सकते हैं पाई गई थी।
अब बात करते हैं कि इस Cicada स्पीसीज के बारे में कैसी है और क्यों ये फेमस है इतनी ज़्यादा, इन सभी के बारे में। तो देखिए Cicada जो हैं ये आपके हेमी hemipteran insect होते हैं और ये काफ़ी ज़्यादा जाने पहचाने जाते हैं इनके आवाज़ की वजह से, जो loud है, इनका complex है। और ये जो स्पीसीज़ है ये जो इनके खुद के काफ़ी स्पेसिफिक acoustic signals हैं उनके लिए बहुत फेमस हैं। आप लोगों ने सुना भी होगा कई बार एक कुछ ऐसी आवाज़ें जो कि इंसेक्ट से निकलती हैं वो Cicadas की होती हैं, जो गाना ये लोग गाने के तरीके से वो चीज़ बनाते हैं। जो आपके hemipteran insect होते हैं वो बेसिकली कहलाए जाते हैं true bugs. ओके, और आप कह सकते हैं जो इनके जो mouthparts होते हैं वो यूज़ करे जाते हैं इनके खुद के जो पर्सिंग और sucking करते हैं ये लोग, जो भी इनके काम होते हैं उसके लिए, और साथ ही साथ इनके पास wings भी होते हैं। जो नई Cicada स्पीसीज़ है ये बिलोंग करती है यहाँ पे एक Platyomia radha ग्रुप को, और उसी से इसका नाम पड़ा है, जो कि यहाँ पे बताई जाती है कि वो ईस्टर्न मेघालय के नागा हिल से आते हैं। इनके पास खुद के जो डस्किंग सिंगिंग होते हैं वो होते हैं, और यहाँ पे काफ़ी जो लार्ज साइज़ Cicada होते हैं उन्हें यहाँ पे कॉल करा जाता है ड्यूरिंग आप कह सकते हैं जो इवनिंग की ट्विलाइट आवर्स होते हैं उस टाइम पे। साथ ही साथ यहाँ पे जो ये जो इंसेक्ट होते हैं इनके Timbal जो साउंड होते हैं, Timbal जो साउंड होते हैं उनसे प्रोड्यूस होते हैं, उनकी मेम्ब्रेन से ये प्रोड्यूस होता है, जिसकी वजह से आप कह सकते हैं वे काफ़ी सारे इंसेक्ट्स के अंदर, और उसी तरीके से यहाँ पे इनसे भी ये साउंड जो है वो प्रोड्यूस होता है। क्या सिग्निफिकेंस है इस Cicada के, ये भी पढ़ लेते हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहते हैं, क्योंकि जो जिस तरह की यहाँ पे जो आपकी प्रियोन मैच्योर ट्रीज़ होती हैं उनके लिए, एराइट जो सोल है उसके लिए, साथ ही साथ अगर एक बार ये मर जाते हैं तो उनकी जो बॉडी होती है वो काफ़ी आप कह सकते हैं हमारी जो ट्री होती है उसके एक इंपॉर्टेंट सोर्स होते हैं नाइट्रोजन के लिए। जो बढ़ती ट्री होती है, मतलब जो ग्रोइंग ट्री होती है, उनको ये नाइट्रोजन के काफ़ी बढ़िया सोर्स होते हैं। तो इंपॉर्टेंस इनकी हमारे नेचर के अंदर बहुत ज़रूरी है। साथ ही साथ मैं ये बता दूं कि जो इनके acoustic signatures होते हैं वो इंडिकेट करते हैं as a healthy forest ecosystem, मतलब कि जहाँ पे एक Cicada बढ़िया तरीके से रह रहे हैं, जहाँ पे इनकी आवाज़ें आ रही है, तो उस आप कह सकते हैं इकोसिस्टम को यहाँ पे हेल्दी इकोसिस्टम कहा जाएगा। मतलब कि अगर ये ठीक है तो इन्वायरमेंट ठीक है, और अगर इन्हें कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो इन्वायरमेंट को प्रॉब्लम हो जाएगी। ओके, तो इनका सिग्निफिकेंस बहुत बढ़ जाता है, क्योंकि मैं बता दूं यहाँ पे कि काफ़ी सारे ऐसे इंसेक्ट हैं, आप सभी ने यहाँ पे पढ़ा भी होगा एट्थ नाइन्थ क्लास में, एक यहाँ पे साइकिल पढ़ाई गई होगी आपको। तो वो साइकिल के हर एक जो यहाँ पे जो इंसेक्ट है, जो क्रिएचर है, जो ह्यूमन बीइंग है, तो वो सभी कुछ इंटर रिलेटेड है। अगर कोई भी एक यहाँ पे प्रॉब्लम में होता है तो आप कह सकते हैं डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली वो दूसरे को यहाँ पे उसे प्रॉब्लम हो जाएगी। तो इसीलिए हमारे इकोसिस्टम के अंदर जितने भी इंसेक्ट है या फिर बड़े क्रिएचर्स हैं वो सभी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं हमारे इकोसिस्टम के लिए, और ना ही इकोसिस्टम के लिए पर हमारे खुद की यहाँ पे जो ह्यूमन बीइंग के यहाँ पे जो डेवलपमेंट हो रही है, जो यहाँ पे आप कह सकते हैं जिस तरीके से human being day to day आप कह सकते हैं बढ़ता ही जा रहा है, वहाँ पे भी इसके काफ़ी ज़्यादा असर पड़ रहे हैं।
अब बात करते हैं इसके हैबिटेट के बारे में। तो जितने भी आप कह सकते हैं ज़्यादातर जो किकाडाज होते हैं वो एक तरीके से कैनोपाई डीलर्स होते हैं और ये पाए जाते हैं नेचुरल फॉरेस्ट के अंदर, जहाँ पे बहुत बड़ी बड़ी ट्रीज़ होती हैं। इनकी जेनेटिक डाइवर्सिटी के बारे में बात करें तो इंडिया में और बांग्लादेश में ये सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं और उसके बाद चाइना के अंदर। ओके, अब आप देख ही सकते हैं इंडिया बांग्लादेश में है तो ऑब्वियसली बात है चाइना भी यहाँ पे आएगा, क्योंकि काफ़ी आप कह सकते हैं क्लोज कंट्री रह जाती है हमारे में। थ्रेट के बारे में बात करें तो काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हैं लार्ज स्केल पे जिस तरीके से जो नेचुरल फॉरेस्ट हैं वो काटे जा रहे हैं हमारे ह्यूमन सेटलमेंट के लिए, हमारे जो एग्रीकल्चर फीड है उसके लिए काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हैं जो फॉरेस्ट हैं वो जलाए जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे आप कह सकते हैं हाँ, काम करते रह रहे हैं, डेवलपमेंट हो रही है, कई सारे फैक्ट्रीज़ बन रही हैं, तो ये फैक्ट्रीज़, कॉलेजेस, स्कूल ये सब दूर जगहों पे बन, बनाए जाते हैं क्योंकि वहाँ ज़मीनें सस्ती हो जाती हैं तो लोग वहाँ ज़्यादा उसे प्रेफर करते हैं और उस वजह से पेड़ काटे जाते हैं, फॉरेस्ट काटे जाते हैं। तो अगर ऐसी चीज़ें देखी जाती हैं तो जो किकाडा हैं वहाँ पे आप कह सकते हैं काफ़ी ज़्यादा कमी हो जाएगी, क्योंकि उनका वो हैबिटेट नहीं रहेगा, वहाँ पे वो जगह जहाँ पे वो रहना चाहते हैं वो जगह वैसी नहीं रहेगी, तो वो वहाँ से हट जाएंगे या फिर मर जाएंगे। ओके, जिस तरीके से यहाँ पे हमारे इकोसिस्टम को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। ओके, साथ ही साथ इन्हें कंसीडर किया जाता है इनके डिलिकेसी और फीचर्स और काफ़ी अच्छे प्राइस पे भी। साथ ही साथ आप कह सकते हैं इन कीचर्स को आप कह सकते हैं कैप्चर करना या फिर इन्हें मारना काफ़ी एक मास इमरजेंसी पे, तो ये एक आप कह सकते हैं काफ़ी बड़ा थ्रेट हो जाएगा हमारे लिए भी और इनके खुद के सर्वाइवल के लिए भी। ओके, तो ये थी पूरी वीडियो जहां पे मैंने डिस्कस करा है अभी इस नई किकाडा स्पीसीज़ के बारे में। आई होप कि इस वीडियो से आपको चीज़ें समझ में आई होंगी और अगर आपके कोई अभी डाउट रह जाते हैं तो कमेंट सेक्शन आप लोगों के लिए ही कमेंट कीजिए और हमें बताइए जो भी आप चाहते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।